Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, अभी कुछ देर पहले एक नोटिस आरआरबी मुंबई की तरफ से जारी हुआ है और जिसमें कहा गया है कि जो टीचर्स हैं जो मुंबई के ज्यूरिडिक्शन में आते हैं वो लोग यहाँ पर आरआरबी चेयरमैन के साथ मीटिंग कर सकते हैं। अब इस नोटिस के आने के बाद जैसे ही मैंने वीडियो बनाया, इतने सारे कमेंट यहाँ पर स्टूडेंट के आए हैं, व्हाट्सअप पर भी, टेलीग्राम पर लगातार मैसेज आ रहे हैं कि सर वीडियो को डिलीट करो, इससे जो प्रोटेस्ट है वो कमज़ोर हो रहा है और ये कहीं ना कहीं जो प्रोटेस्ट है उसको रोकने की कोशिश की जा रही है। तो बेसिकली इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि इस नोटिस के क्या-क्या मायने हैं और इस नोटिस से क्या-क्या प्रभाव पड़ सकता है, क्या आपकी मांगे यहाँ पर railway के द्वारा मानी जाएंगी और वैकेंसी बढ़ने के कितने चांसेस हैं। क्योंकि यहाँ पर एक प्रॉब्लम और भी है, काफ़ी सारे स्टूडेंट ने इसीलिए फॉर्म अप्लाई नहीं किया कि अभी कुछ चेंजेस हो जाएंगे उसके बाद ही हम फॉर्म अप्लाई करेंगे। तो धीरे-धीरे टाइम भी वेस्ट हो रहा है, आप लोग कह सकते हैं कि ज़बरदस्ती टाइम वेस्ट किया जा रहा है। या तो, आ, railway अपनी तरफ से क्लैरिफिकेशन देगी वैकेंसी में कोई चेंज नहीं होगा, या फिर अगर चेंज होगा तो उसको किया जाए ताकि स्टूडेंट जो है वो भी यहाँ पर अपना माइंडसेट बना के और अपनी तैयारी कर सकें, फॉर्म अप्लाई कर सकें। तो बहुत सारी दिक्कतें हैं, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हम लोग कि कितने परसेंट चांसेस हैं और कब तक आपको फॉर्म अप्लाई नहीं करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले एक अपडेट आपको देना चाहूँगा। देखो, लड़ाई के साथ साथ पढ़ाई भी जरूरी है। टेस्टबुक की तरफ से गणतंत्र दिवस ऑफर अभी चल रहा है। ये बात तो आपको पता है कि Exam से पहले आपको मॉक टेस्ट लगाने होते हैं और अभी जो ईयरली टेस्टबुक का पास है वो आपको मिनिमम प्राइस यानी कि 179 में एक साल के लिए मिल जाएगा और जो टेस्टबुक का पास प्रो है वो भी आपको मिनिमम प्राइस 269 में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिए हैं, वहाँ से जाकर आप इसको परचेज करते टाइम EG10 code का यूज़ करेंगे तो मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। साथ ही मैं आपको बता दूँ, 2018 ALP में चालीस हज़ार से ज़्यादा सिलेक्शन टेस्टबुक की तरफ से हुए थे। 82% जो क्वेश्चंस है वो टेस्टबुक के टेस्ट से वहां पर आए थे। तो इसका लाभ आप लोग ले सकते हैं, क्वालिटी विद क्वांटिटी आपको मिल जाता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिए हैं। तो देखो, ये है वो नोटिस जो अभी कुछ देर पहले जारी हुआ था। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं, सबसे पहले तो काफ़ी सारे स्टूडेंट बोल रहे हैं कि ये नोटिस पूरी तरह से फेक है। उसके भी दो रीज़न मैं आपको बता दूं। पहला रीज़न तो ये है कि यहाँ पर सी एन एक दो हज़ार चौदह लिखा हुआ है, तो यहाँ पर होना चाहिए था सी एन एक दो हज़ार चौबीस। तो देखो, ऐसी जो प्रिंटिंग मिस्टेक है ये तो railway की बिल्कुल आम बात है। Railway के बहुत सारे नोटिस में आपको ऐसी प्रिंटिंग मिस्टेक देखने को मिल जाएगी, क्योंकि ये नोटिस पूरी तरह से रियल है। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये आरआरबी मुंबई की ऑफिशियल वेबसाइट पर है। अब दूसरा रीज़न इसको फेक बताने का ये है, काफ़ी लोगों के फ़ोन में आरआरबी मुंबई की वेबसाइट नहीं खुल रही है। मैंने भी जब अपने फ़ोन में ट्राई किया, बहुत देर में जाके वेबसाइट खुली, तो वेबसाइट में थोड़ी सी प्रॉब्लम है, इसलिए लोगों को ये फेक लग रहा है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये पूरी तरह से रियल है। अगर आपके फ़ोन में या आपके लैपटॉप में वेबसाइट खुलती है तो सबसे ऊपर ही आपको ये नोटिस देखने को मिल जाएगा। ठीक है, बाकी प्रिंटिंग मिस्टेक इसमें की गई है। अब इस नोटिस के क्या मायने हैं वो भी हम लोग समझ लेंगे और स्टूडेंट की क्या राय है आगे वो भी हम लोग देखेंगे। पहले यहाँ पर देखो, इन्होंने बोला है कि यहाँ पर मिसकंसेप्शन बना है, यानी कि आप लोग कह सकते हैं कि गलत धारणाएं यहाँ पर बनी हैं student as well as coaching institute के मन में, ये यहाँ पर railway बोल रहा है। और इन मिसकंसेप्शंस को दूर करने के लिए हमने मीटिंग रखी है, यानी कि यहाँ पर इस मीटिंग के जो मायने हैं वो क्या हो सकते हैं, वो ये हो सकते हैं कि जो आरआरबी है वो ये कह रहा है कि जो भी आपके मन में गलत धारणाएं बनी हैं हम उसको क्लैरिफाई करेंगे इस मीटिंग में, ना कि वो लोग ये बोल रहे हैं कि हम आपकी बात सुन के और ALP की वैकेंसी बढ़ाएंगे या टेक्नीशियन की वैकेंसी बढ़ाएंगे। ये नोटिस का मतलब तो ये निकलता है कि जो आपके मन में गलत धारणाएं बनी है उसको हम लोग दूर करेंगे, आप लोग हमारे से मीटिंग करो, ठीक है। तो यहाँ से इस नोटिस का डायरेक्ट ये मतलब तो निकालना सही नहीं है कि वैकेंसीज एकदम बढ़ जाएंगी। तो अगर बात करें कि वैकेंसी बढ़ने के कितने चांस हैं तो उसके बारे में तो अभी कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। अब यहाँ पर जो है पॉइंट ये बनता है कि जो टीचर्स या जो भी कोचिंग इंस्टीट्यूट इस मीटिंग में पार्ट लेंगे वो अपनी बातों को किस तरह से रखते हैं, क्योंकि मेन चीज यहाँ पर यही होगी। आरआरबी ने तो ये मान लिया कि हमने जो किया वो ठीक है, स्टूडेंट इसको गलत समझ रहे हैं, कोचिंग इंस्टीट्यूट इसको गलत समझ रहे हैं, लेकिन अगर इस मीटिंग में कुछ ऐसे इंस्टीट्यूट भाग लेते हैं, कुछ ऐसे इंस्टीट्यूट के प्रतिनिधित्व, अ, जो है भाग लेते हैं जो इस बात को समझाने में सफल रहे कि ALP की वैकेंसी बढ़ना बिल्कुल होना चाहिए, टेक्नीशियन की वैकेंसी आनी चाहिए, एग्जाम कैलेंडर निकलना चाहिए, एज में रिलैक्सेशन मिलना चाहिए। तो मेन पॉइंट यहाँ पर यह है कि इस मीटिंग को जो अटेंड करेगा वो किस तरह से अपनी बातें railway तक पहुंचा सकता है। हालांकि ये सिर्फ आरआरबी मुंबई के आप लोग कह सकते हैं वहीं पर बात होगी, ऐसा नहीं है कि ये पूरे आरआरबी से बात हो रही है या railway मंत्रालय से बात हो रही है, लेकिन ये है कि अगर आरआरबी मुंबई को भी ये समझाने में आप लोग सफल रहे कि छात्रों की जो डिमांड है, टीचर्स की जो डिमांड है वो सही है, तो ये बातें फिर railway मंत्रालय तक भी जा सकती हैं। लेकिन इसमें एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि स्टूडेंट का टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट होगा। अब देखो अभी आरआरबी मुंबई की तरफ से आया है, हो सकता है कि उनको ये समझाने में जो टीचर्स हैं वो कामयाब भी हो जाएं, अब वो रेल मंत्रालय को भेजेंगे, फिर कोई दूसरा आरआरबी, तो ऐसे टाइम वेस्ट हो रहा है। और 19 फरवरी इसकी लास्ट डेट है, तो छात्रों को फॉर्म भी अप्लाई करना है, तो एक बहुत बड़ी यहाँ पर यह भी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ने अभी फॉर्म नहीं भरा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है जो भी टीचर इसमें भाग लेते हैं उनको अपनी बातें सही से रखनी होंगी, अदरवाइज इस नोटिस का और इस मीटिंग का कोई भी लाभ जो है वो नजर नहीं आएगा। लेकिन यहाँ पर एक गुड न्यूज़ ये निकलती है कि एक डायरेक्ट रास्ता आपको दिया गया है जिससे आप अपनी बातें जो है बिल्कुल ऑफिशियल्स तक पहुंचा सकते हैं और जो भी आपकी डिमांड है वो डायरेक्ट आपको जो है सुनेंगे और आप उनकी बातें सुनेंगे, यानी कि डायरेक्ट आपके लिए एक रास्ता यहाँ पर जरूर क्रिएट हुआ है। अब देखिए इस नोटिस को लेकर जो स्टूडेंट है वो काफ़ी ज़्यादा नाराज़ भी हैं और जैसे कि मैंने आपको बताया काफ़ी सारे कमेंट आ रहे हैं। जैसे यहाँ पर ये बोलते हैं स्टूडेंट कि यह नोटिस साजिश है, फिजिकल प्रोटेस्ट ना किया जाए। तो ये बात कुछ हद तक सही हो सकती है क्योंकि देखो फिजिकल प्रोटेस्ट की जो बात है वो कल से ही बहुत ज़्यादा सर्कुलेट हो गई थी और कि फिजिकल प्रोटेस्ट स्टूडेंट करेंगे 27 तारीख को, ये बातें railway तक भी जाती हैं। देखो ऑब्वियस सी बात है, हर किसी के हाथ में फ़ोन है, हर किसी के हाथ में यूट्यूब रहता है, कोई भी इन चीज़ों को पॉइंट आउट कर सकता है। तो railway तक भी हो सकता है ये बातें गई हों और उसी के रिगार्डिंग यहाँ पर फिर से जो है, अ, इसको कमज़ोर करने के लिए या फिर स्टूडेंट को रोकने के लिए जो है ये किया गया हो। ऐसे यहाँ पर सारे स्टूडेंट जो हैं इसी तरह से बोल रहे हैं कि बहुत तो अब रुकना नहीं है, 27 तारीख को प्रोटेस्ट करना है और काफ़ी स्टूडेंट बोल रहे हैं कि एक साजिश है। तो देखो साजिश वगैरह ये एक पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है एक पर्टिकुलर पर्सन का, हालांकि यहाँ पे ये टाइम वेस्ट करने के लिए जरूर है, ये बात तो मैं भी मानता हूँ। बाकी रही बात 27 तारीख के प्रोटेस्ट की, तो मैं आपको बता दूं, अगर आप लोग 27 तारीख का प्रोटेस्ट करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप लोग कीजिए, शांतिपूर्ण तरीके से कीजिए, अपनी बातों को railway तक जरूर रखिए। क्योंकि एक चीज़ मैं आपको बता दूं, देखो ट्विटर कैंपेन भी बहुत बार हो चुका है, उसके बाद भी यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे यूपी पुलिस में जो एज का रिलैक्सेशन है वो एक ट्विटर कैंपेन करने से 3 साल का रिलैक्सेशन उन लोगों को मिल गया, ठीक है, सरकार तक उनकी बातें चलेगी। तो ये बातें भी सरकार तक जा चुकी हैं, लेकिन वो इस पर कुछ रिस्पॉन्ड नहीं कर रही हैं। अब इसका एकमात्र ही रास्ता बचता है कि छात्र जो है वो फिजिकली तौर पे अपनी बातों को रखें, शांतिपूर्ण तरीके से करें तो भी रखी जाएंगी। क्योंकि जब फिजिकल प्रोटेस्ट होता है तो यहाँ पर जो न्यूज़ चैनल्स होते हैं, जो आपका प्रिंट मीडिया है या जो मीडिया चैनल्स हैं, उन लोगों की मजबूरी हो जाता है उसको कवर करना, क्योंकि देखो ऑनलाइन में और फिजिकल में बहुत फ़र्क रहता है। तो आप अपने प्रोटेस्ट को कमज़ोर बिल्कुल ना करें। ये नोटिस आया है, हमारा काम है आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाना, आगे जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी वो भी आप तक पहुंचाई जाएगी। बाकी ऐसा आप लोग बिल्कुल ना सोचें कि यहाँ पर जो है ये फिजिकल प्रोटेस्ट रुकेगा, जहाँ भी स्टूडेंट ने प्लान किया है वहाँ पर वो कर सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर संवैधानिक तरीके से ही सारे काम करने होंगे, अदरवाइज इसमें स्टूडेंट को बहुत प्रॉब्लम आ सकती है। बाकी आप इस नोटिस के बारे में क्या राय रखते हैं वो कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।